मैं आपको बताऊंगा कि WhatsApp पर आपके जो भी contacts है उसके status में जो वीडियो जाते हैं या फिर उसके image आते हैं उसको कैसे आप download कर सकते हो या फिर उसको कैसे आप अपने mobile में save कर सकते हो अपने gallery में generally जो है status को आप save करना बहुत ही मुश्किल होता है लेकिन मैं आपको आज ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे बहुत असानी से आप उसको save कर सकते हो अपने mobile में और उसको use भी कर सकते हो आप ये भी समझ लेजिए कि WhatsApp status होता क्या है जैसे कि WhatsApp में एक status का feature है जिसमें कि आप अपने लाइब से के important जो वीडियो होते हैं pictures होते हैं आप उसको वहां share कर सकते हो और आपके contact जो है उसको देख पाते हैं ठीक है जैसा कि आप वहां पर setting करते हो ठीक है वीडियो को start करते हैं सबसे पहले आपको यहां आपने WhatsApp को अपने mobile में open करना है ठीक है यहां पर देखो कि आ बीच में status का message होता है यहीं पर वो आपका सारे जो ही content होते हैं अपना जो है important videos और image यहां share करते हैं मैं इसको click करता हूं status को तो यहां पर देखे इस तरह का एक आपको page आएगा यहां पर जतने भी आपके contact है वह आपने status को share करते रहते हैं आप daily जाहों तो आप अपने status क यहां पर share कर सकते हो और बहुत सारे लोग आपको देख पाएंगे ठीक है यहां पर जो है आप देख रहे हो और जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखाओं कि एक मेरे contact है हमारे मौसी जी है और इनका जैसे कि मैं status यहां पर देखना चाहूं तो हम इसके उपर में click करेंगे ठ हमेल किया है है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो मतलब नौग स्टेटस यहां पर इन्होंने शियर किया है ठीक है लेकिन इस स्टेटस को जो है अपने mobile में कॉपी करना बड़ा मुस्किन होता है इसको अपने मौईल में सेफ करना मुस्किल होता है लेकिन कोई वीड सब्सक्राइब का जिसको भी आफ सेब करना चाहते हैं उनके इस स्टेटस को देखना जरूरर में देखके आप उसको डवर्लोड यह सेव नहीं कर सकते हो जिनका वे स्टेटस अब देखोगे उनको ही आप जो है आता है कि सबके मोबायल में होता है माइफाइल. female में जाएए आप यहाँ पर आपको जो है रांइटर्णनल इस्टोरिज में जाना है क्योंकि आप को不知道 का फीर्म जो फोल्डर होता है उसके अंदर बना होता है तो हम एक इन्टर्णनल र Goodness में जाएंगे ठीक है जहां तो WhatsApp Business को मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, आप General WhatsApp को भी क्लिक कर सकते हो, उसके बाद आपको इस तरह का यहाँ पर Option मिल जाएगा, Database Back of Media, तो आपको जो है, मीडिया को यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है, मीडिया को हम यहाँ पर जो है, क्लिक करते हैं, आपको इस तरह से स्क्रीन आपको यहाँ पर आपके मॉबायल पढ़ाएगा, आपको क्या करना है, कि उपर में देखिए तीन डॉट आपको दिखाई दे इसको ख्लिक कर देना है, इससे फाइदा यह होगा, जो भी हिडिया का अंदर में दिखने लेगा, तो हम इसको यहाँ से इनेबल कर देते हैं, ठीक है, जब आप इसको इनेबल कर दोगे, उसके बाद आपको बैक जाना है, एक इस्टिप बैक जेना है, फिर से मीडिया वा है, तो यह आपका, चुकि यह hidden files होता है, यह आपका, यह visible हो चुका है, चुकि इसको आपने enable किया हुआ है, तो देख सकते हो, status का एक option आगया है, इसको आप click कीजिए, ठीक है, जब आप click करोगे, तो इसके अंदर वो सारे files होगे, जिनको भी आपने WhatsApp पर visit किया है status में, म असानी से आप इसको यहां से select करके जो है na copy कर सकते हो, जैसे कि यह file अगर आपको select करना है, तो यहां से select कर लीजिए, नीचे copy का option है, इसको copy कर लीजिए, और उसके बाद यहां पर भी आपको अपने mobile में उसको save करना है, आप वहां पर जाके उसको paste कर सकते हो, और वो आपको फिर से यहां पर रिपीट रहना चाहूंगा अपने वाट्सप में जिस कॉंटेक्ट का स्टेटर्स मैसेज आपने चेक किया है वीडियो हो चाहे इमेज हो कि वल उसका ही आप जो है स्टेटर्स को सेव कर सकते हो अपने मोबाइल में तो उसको देख जरूर लीजिए धन्यवाद दोस्तों